नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे की सेफाड्रोकसिल टैबलेट का उपयोग किन कंडीशन्स में किया जाता है, सेफाड्रोकसिल टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और सेफाड्रोकसिल टैबलेट की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, और य यह भी डिसकस करेंगे कि सेफाद्रोक्सिल टेबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन कंडिशन्स में सेफाद्रोक्सिल टेबलेट को लेना रेकमेंदेड नहीं होता है। सेफाद्रोक्सिल टेबलेट सेफलोस्पोरिन ड्रग क्लास की एक एंटिबायोटिक दवा है। सेफाद्रोक्सिल टेबलेट का उप्योग शरीर में बैक्टीरियल इंफेक्शन होने पर किया जाता है। जैसे फेरिंजाइटिस या टॉंसिलाइटिस होने पर, साइनोसाइटिस होने पर, तवचा पर, कोई घाव या तवचा पर, कोई इंफेक्शन होने पर, फेफडों में बैक्टीरियल इंफेक्शन होने पर, निमोनिया होने पर, पेट में इंफेक्शन होने पर, दातों या मस इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी कंडीशन्स है, जिनमें आपका डॉक्कर सेफाड्रोकसिल टैबलेट को लेने की सलाह दे सकता है। सेफाड्रोकसिल टैबलेट 250 mg और 500 mg की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। दोस्तों खृपया वीडियो को लाइक करना नख भूलें। अब हम डिसकस करेंगे की सेफाड्रोकसिल टैबलेट को कैसे लेना रेकमेंडेड होता है। सेफाड्रोकसिल टैबलेट को खाना खाने के बाद लेना रेकमेंडेड होता है। वैसे 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर सेफाड्रोकसिल 500 mg टेबलेट को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं। लेकिन सेफाड्रोकसिल टेबलेट की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। क्योंकि सेफाड्रोकसिल टेबलेट को अपनी मर्जी से पहले बंद कर देने से आपका इन्फेक्शन वापिस आ सकता है। इसलिए आपको सेफाड्रोकसिल टेबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताए गए समय तक पूरा लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि सेफाड्रोकसिल टेबलेट की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में सेफाड्रोकसिल टेबलेट की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं। अब हम डिसकस करेंगे कि सेफाड्रोकसिल टेबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। और किन कंडिशन्स में सेफ़ाद्रोकसिल टेबलेट को लेना रेकमेंडेड नहीं होता है। सेफ़ाद्रोकसिल टेबलेट वाईरल इन्फेक्शन होने पर जैसे जुखाम या फ्लू होने पर काम नहीं करती है। इसलिए एंटिबायोटिक दवाओं को तभी लेना चाहिए जब जरुरत हो बार-बार या बिना जरुरत के एंटिबायोटिक दवाओं को लेने से एंटिबायोटिक रेजिस्टिंस हो सकता है और एंटिबायोटिक रेजिस्टिंस होने पर वो एंटिबायोटिक दवा आपके शरीर में काम नहीं करेगी और ऐसी स्थिती में इंफेक्शन को ठीक करने के लिए आपके डॉक्टर को दूसरी एंटिबायोटिक दवा देनी पर सकती है अगर किसी व्यक्ति को लिवर या किड्नी की कोई समस्या है तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए क्योंकि लिवर और किड्नी की बीमारी से पीडित व्यक्तियों में सेफाड्रोकसिल टैबलेट की डोज घटानी पर सकती है अब हम जानेंगे कि क्या प्रेगनेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं सेफाड्रोकसिल टैबलेट को ले सकती है या नहीं वैसे सेफाड्रोकसिल टैबलेट प्रेगनेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं को कोई नुकसान नहीं पहुचाती है लेकिन प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को डॉक्टर ज्यादा जरूरत पढ़ने पर सेफाड्रोकसिल टैबलेट को लेने की सलाह देते हैं। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को सेफाड्रोकसिल टैबलेट को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्ष लेना चाहिए. और डॉक्तर की सलाह के बिना प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को सेफाड्रोकसिल टैबलेट का सेवन नहीं करना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका सेफाड्रोकसिल टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते शुछ सकते हैं।